अब यार ये ट्रिक करने के लिए ना आप लोगों को यहाँ पे मिलिट्री बेस वाले ब्रिज के ऊपर आ जाना होगा। लोकेशन मैंने आप लोगों को मैप के अंदर दिखा दिया, आपके पास घोड़ा होना चाहिए, ठीक है। घोड़ा लेकर आप लोगों को ये जो सामने वैन देखने को मिलती है वैन के पास आ जाना होगा। जैसे ये वैन के पीछे की तरफ आप लोग ले जाकर घोड़े को कुछ इधर मतलब राइट लेफ्ट करोगे तो यार ये जो घोड़ा है ना मतलब एकदम यहाँ पे ग्लिच होएगा, मतलब ग्लिच ऐसा होएगा कि यार इसको उठा के आसमान में फेंक देगा। अब यार देखो हो सकता है आपको फर्स्ट टाइम में ना फेंके, तो आप लोगों को क्या करना, जैसे कुछ इस तरह ग्लिच हो तो आपको क्या करना होगा, जो आपका घोड़ा है मतलब जो हॉर्स है ना उसको पीछे की तरफ लेना होगा। आप देखो जिस तरह से मैं लेता हूँ यहाँ पर, जिस एंगल से यहाँ पर घोड़े को मैं लेके जाता हूँ एग्जैक्टली इधर से कुछ ऐसे लाके आपको एकदम आगे वाला बटन दबा के रखना और बूम यार आप लोगों के साथ कुछ ऐसा ग्लिच होएगा कि आप लोगों को बिल्कुल ये जो घोड़ा है ना आसमान की ऊंचाई के अंदर फेंकेगा एकदम। फिर ये जो देखने में ना काफी ज्यादा कूल सा है। और यहाँ यहाँ पर जो है ना ये घोड़ा काफी ज्यादा स्लो स्लो नीचे आता है, एकदम से नहीं आता है। और इसको ना यहाँ पे फॉल डैमेज वगैरह कुछ नहीं होने वाला, तो आपका कुछ हेल्थ वगैरह नहीं जाने वाला इधर। तो यार अगर ये ग्लिच अच्छा लगा तो लाइक जरूर से करना। इससे भी खतरनाक एक और ग्लिच दिखाता हूं मैं आप लोगों को। यहाँ से आप लोग है ना वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि यार ये जो ग्लिच है ना काफी ज्यादा अमेजिंग होने वाला है और ये थोड़ा अलग होने वाला है, ठीक है। तो आप लोगों को सेम लोकेशन के ऊपर आ जाना होगा। यहाँ पर आप लोगों को वापस से वही वैन देखने को मिल जाएगी इसी लोकेशन के ऊपर। और ये ट्रिक करने के लिए भी आप लोगों के पास है ना यहाँ पर घोड़ा होना चाहिए और वही वैन के ऊपर आ जाना होगा। उसके बाद आपके पास है ना वैम्पायर बनने का सुइया होना चाहिए, यहाँ से वैम्पायर बन जाना होगा। अब यहाँ से ध्यान से सुनना, पहले वैम्पायर बनना होगा फिर क्या करना वो सुनना। अब देखो जैसे वैम्पायर बनो यहाँ पर ना ये नॉर्मल वाला बटन दबा देना। अब यहाँ पे चौदह सेकंड का टाइमर आएगा, तब आप लोगों को क्या करना होगा, यहाँ पर पूरा का पूरा चौदह सेकंड का टाइमर को आप लोग है ना इधर गायब होने देना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मैं एक चीज बताता हूँ, वो ध्यान से सुनना। जब ये ट्रिक करोगे तो यहाँ पे कोई भी टाइमर नहीं आना चाहिए बीच में, इसलिए यहाँ पे चौदह सेकंड पूरा टाइमर गायब करके फिर जैसे यहाँ पे आपको वापस वैम्पायर बनने का ऑप्शन दिखे तब आप लोगों को यहाँ पे घोड़े के ऊपर बैठ जाना होगा। और ये जो वैन देखने को मिलते हैं ना आप लोगों को, वैन के एग्जैक्टली पीछे की तरफ आपको जाना होगा। यार ये जो ट्रिक है ना लिटरली काफी ज्यादा इजीली, आप लोग जैसे एक दो बार यहाँ पे जाओगे ना तब आपको घोड़े के ऊपर एकदम फट से एग्जिट करके यहाँ पे वैम्पायर बन जाना होगा हवा के अंदर ही। और आप लोग देख ही सकते हो कितने ज्यादा एरंगल के ऊपर की तरफ आप लोग ये वैम्पायर बन के आ चुके हो। तो यार आप लोगों को ये जो दोनों ग्लिच है ना वो दोनों ग्लिच आप लोगों को कैसे लगे आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। और हाँ काफी सारे बंदे बोल रहे हैं आशु भाई यार इस मोड की इस नए अपडेट की वीडियो क्यों नहीं आ रही ज्यादा, क्योंकि यार देखो अभी यार क्या सीन हो रखा ना, घर पे बहन का शादी है तो यहाँ पे सिस्टर की शादी में लगा हुआ हूँ मैं। तो यार जल्दी शादी से फ्री हो जाऊंगा, फिर आप लोगों के लिए ना एक से बढ़कर एक धमाकेदार वीडियो आएगी। तो हो सकता है यार यहाँ पे देखो थोड़ा वीडियो कम देखने को मिले इस टाइम, तो बाकी आप लोग नीचे कमेंट में बताना यार आप लोगों को ये वाला वीडियो कैसा लगा। अब देखो ये फ्लाई वाला ट्रिक करने के बाद है ना, अगर आप लोग यहाँ पर इसका मेन ये जो पावर यूज करने के बाद तो आपको पता है इसका पावर एंड हो जाता है और फिर पैराशूट खुल जाता है। अदरवाइज आप लोग यहाँ पे ना हवा के अंदर नॉर्मल पैराशूट खोल लोगे, ठीक है, ऐसे कूदते कूदते, तो आप लोग लिटरली बता रहा हूँ काफी ज्यादा दूर तक सर्कल कवर कर सकते हो। मतलब यहाँ देखो ना आप लोग हवा के अंदर काफी देर तक फ्लोट करके रह सकते हो। और यहाँ पे अगर लास्ट सर्कल ब्रिज के ऊपर बनता तो आप लोग ये ट्रिक जरूर से यूज करना। और ये ट्रिक अगर आप लोग यूज कर सकते हो तो आप लोग काफी ज्यादा देर तक है ना टाइम स्पेंड कर सकते हो हवा के अंदर। तो चलो यार वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना यार आप लोगों को ये तीनों के तीनों ट्रिक कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
Bye, thanks for watching. और हाँ, अगर आप लोगों को indassu की ऐसी वीडियो देखना पसंद है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन को आप लोग ऑल पे सेट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, thanks for watching.